Hey guys, welcome to my channel, it's me Shruti Mishra. So guys, मेरे फेस पे है फेशियल हेयर। बहुत लोग गर्ल्स के फेस पे होते हैं फेशियल हेयर। मैं कभी भी फेशियल हेयर को रिमूव करने के लिए शेविंग या वैक्सिंग नहीं करवाती हूँ। मैं हमेशा ब्लीच से ही फेशियल हेयर को हाइड करने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है जो आप अगर शेविंग करने लगते हो तो हेयर जो होते हैं वो मोटे आने लगते हैं और वो ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो मैं तीन से चार महीने में एक बार ब्लीच कर लेती हूँ और मेरे लिए जो हेयर हैं वो ना के बराबर हो जाते हैं क्योंकि वो लाइट हो जाते हैं।
ब्लीच करने के लिए यूज़
तो यूज़ करूँगी ओलिविया की हर्ब ब्लीच। इसमें आता है हल्दी, चंदन, एलोवेरा एंड नींबू। ये सारे इंग्रेडिएंट के साथ मिक्स होके आती है। ये गाइस सेंसिटिव स्किन के लिए है। प्राइस की बात करें तो ये 15 ग्राम की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ आती है। इसका प्राइस है forty five rupees, shelf life है थ्री इयर्स। ईजिली अवेलेबल है नायका, अमेजॉन में, लोकल स्टोर, कॉस्मेटिक स्टोर में हर जगह मिल जाएगी। इसमें मिक्स है हाइड्रोजन पेरोक्साइड और हर्बल एक्सट्रैक्ट डाले गए हैं। बाकी एक्टिवेटर में एमोनियम बाइकार्बोनेट है। इसका सबसे स्मॉलेस्ट साइज़ है, इसमें और भी बड़े अवेलेबल है। अगर आप में क्रीम मिलता है, एक्टिवेटर मिलता है और एक स्पैचुला मिलता है।
तो गाइस ये है ओलिविया हर्ब ब्लीच का सिंगल यूज़ पैक। इसमें आप बस एक बार यूज़ कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्रीम ली है और मैं इसी में ब्लीच प्रिपेयर करूँगी क्योंकि ये सिंगल यूज़ ही है। और अगर आप बड़ा लेते हो तो किसी प्लास्टिक बोल में मिक्स करना, स्टील का बिल्कुल भी मत लीजिएगा, रिएक्ट कर जाता है। और ये है हमारा एक्टिवेटर। एक्टिवेटर मैं ले रही हूँ पिंच के हिसाब से, जो इसमें आपको स्पैचुला मिला उसी की मदद से थोड़ा थोड़ा करके डालिए, एकदम इकट्ठे मत डालिए क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा तो नुकसान करेगा। मैंने एक पिंच डाला है, फिर उसके बाद मैं दोबारा ले रही हूँ और दोबारा डाल देती हूँ। और ये मेरा थर्ड पिंच है। फाइनली मैंने तीन पिंच डाला है, तो आप तीन के अंदाज़ा लगा सकते हो। अगर आप हैंड में यूज़ कर रहे हो या फिर बॉयज़ हो तो आप फोर पिंच तक यूज़ कर सकते हो। अच्छे से मिक्स करना है, दो से तीन मिनट तक मिक्स करते रहिए। आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो ये एक्टिवेटर है अच्छे से मिक्स हो जाए। और इसमें बिल्कुल भी जल्दी मत करिए, थोड़ा टाइम लीजिए और मिक्स करके रखिए अच्छे से। पूरे दो मिनट तक मिक्स करने के बाद अब ये मेरी ब्लीच हो गई है प्रिपेयर। सो गाइस
आते हैं इसकी एप्लीकेशन में, इसको यूज़ करके मैं दिखाती हूँ अपने फेस पे। बट।
तो गाइस मैंने अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है। फेस वॉश की मदद से फेस को साफ़ करके ही लगाना है। अब मैं इसको लगा रही हूँ। इसमें स्पैचुला दिया गया है, आप उसकी मदद से भी लगा सकते हो, पर मैं नहीं लगा पाती हूँ तो मैं फिंगर टिप की मदद से आराम से स्प्रेड कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि जिस साइड ज़्यादा हेयर है वो वहाँ पे मैं थिक लगा रही हूँ। थोड़ा सा लगाते टाइम सेंसेशन फ़ील होता है, वो लाइट सेंसेशन हो तो नॉर्मल है, और अगर ज़्यादा हो रहा है तो फिर प्रॉब्लम की बात है। और इस तरीके से मैं नेक और फेस पे लगा लूँ। ऐसे तो इसमें टेन मिनट्स के लिए लिखा है, पर मैंने इसको ट्वेंटी मिनट्स के लिए अप्लाई रख करा है। और अब मैं इसको वाइप आउट कर रही हूँ और देखा कि हेयर कलर चेंज किए हैं कि नहीं, इसलिए मैंने वाइप आउट किया है। आप चाहें तो इसको वॉश भी कर सकते हैं। एंड गाइस फाइनल रिज़ल्ट आपके सामने है।
ब्लीच करने के बाद आप आइस ज़रूर रब करें फेस पे, क्योंकि ब्लीच के बाद जो पोर्स होते हैं फेस के वो ओपन हो जाते हैं और जिसकी वजह से ओपन पोर्स में पिंपल की प्रॉब्लम होने लगती है और बहुत लोग कहते हैं कि उनको ब्लीच के बाद पिंपल एक्ने हो रहा है। तो इसलिए आप आइस रब करो, टोनर हो सके तो टोनर लगा लो। और इस तरीके से आप देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर रिज़ल्ट कि मेरा फेस कितना इंस्टेंट glow लग रहा है और बाल जो हैं वो कवर हो गए हैं।
मुझे बहुत पसंद आई, स्किन को इंस्टेंट ब्राइट करती है। मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी, बहुत ही अफोर्डेबल ब्लीच है और उतनी ज़्यादा हार्श नहीं है। थोड़ा सा सेंसेशन होता है स्किन में लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होता। बाकी ज़्यादा फेयरनेस के चक्कर में बहुत ज़्यादा एक्टिवेटर मिस करने की गलती बिल्कुल मत करना, स्किन बर्न हो सकती है। बाकी ये स्किन और फेयर लग रही है। मैं ये ब्लीच आपको हाईली रिकमेंड करूँगी। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और वेब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा रेड बटन को प्रेस करके, जस्ट बगल में लगा है bell button, don't forget to press it.
So guys, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक रखिए आप अपना अपने परिवार का ख्याल। Take care, bye.